साउत के मास महाराजा रवी तेजा इन दिनों अपनी बहु प्रतीक्षित फिल्म मिस्टर बच्चन को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं दर्शक बेसबरी से फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं हाल ही में निर्माताओं ने फिल्म की रिलीज की तारीक से परदा उठाया था जिसे फैन्स के बीच उतसाख का महौल था वही अब इस फिल्म को लेकर नई जानकारी सामने आई है जैसे जैसे मिस्टर बच्चन की रिलीज की तारीक नजदीक आ रही है इस एक्शन एंटर्टेनर के निर्माता ओफलाइन और ओनलाइन दोनों तरह से प्रचार कर रहे हैं मास महाराजा रवी तेजा अभिनीत और हरीश शंकर द्वारा निर्देशित यह फिल्म अपने प्रचार कंटेंट के साथ काफी उत्साह पैदा कर रही है अब फिल्म की नाईका भागिश्री बोरसे ने दिल्चस्प अपडेट साज़ा किया है फिल्म की नाईका भागिश्री बोरसे इस फिल्म के जरिये टॉलिवूड में डेब्यू कर रही है उन्होंने ने हाल ही में इंस्टाग्राम पर साजा किया कि उन्होंने मिस्टर बच्चन में अपनी भूमिका के लिए डबिंग पूरी कर ली है पोस्ट प्रोडक्शन के तेजी से आगे बढ़ने के साथ फिल्म जल्द ही सिंसर्शिप से गुजरने वाली है यह हिंदी फिल्म रेड की रीमेक है जिसमें रवी तेजा में एक सरकारी करमचारी के रूप में नजर आएंगे जिसमें एक सामाजिक संदेश भी है वहीं भागिश्री बोर्से इस त्रिलर फिल्म में रवी के साथ मुख्य भूमिका निभाएंगी यह फिल्म निर्देशक हरीश शंकर द्वारा निर्देशित और टीजी विश्विप्रसाद द्वारा निर्मित है फिल्म में रवी तेजा और भागिश्री बोर्से के साथ सुबलेखा सुधाकर भी प्रमुक भूमिका में है कहानी भारतिय उद्योगपती सरदार इंदर सिंग पर एक नाटकिये आयकर छापे के इर्दगिर्द घूंती है अजय देवगन की रेड का तेलुगू रुपांतरन मिस्टर बच्चन स्वतंतरता दिवस के मौके पर यानी 15 अगस्ट 2024 को सिनेमा घ्रों में धमाल मचाएगी 14 अगस्ट को सभी जगे विशेश प्रीमियर होगा